हाय फ्रेंड्स, आज ड्राई फ्रूट्स मावा केक बनाएँगे और वो भी गेहूँ के आटे से। तो ये खाने में एकदम टेस्टी और मैदा नहीं है तो आप आराम से इसको बिना गिल्ट खा सकते हैं। तो इसके लिए एक कप, थ्री फोर्थ कप जितना मैंने ये पिसी हुई चीनी ली है, उसमें वन फोर्थ कप जितना ये विदाउट फ्लेवर वाला सनफ्लावर ऑयल लिया है। और फ्लेवर के लिए दो से तीन ड्रॉप्स अपने वनीला एसेंस और वन फोर्थ टीस्पून जितनी इलायची पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। उसमें हम चाय जो जिस कप से पीते हैं वो एक कप भर के हल्का गर्म दूध डालेंगे ताकि जल्दी से ये पीसी हुई जो चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। तब एक छन्नी लेंगे, उसमें जिस कप से हमने पीसी हुई चीनी ली थी उसी कप भर के हम गेहूँ का आटा और आधा कप जितना मिल्क पाउडर डालेंगे और इसमें one fourth teaspoon baking soda और हाफ़ टी स्पून जितना बेकिंग पाउडर डालेंगे और सभी चीज़ों को हम छान लेंगे। छानने से जो भी बड़े बड़े लम्स है वो निकल जाते हैं और हमारा जो बैटर अच्छे से स्मूथ बनता है। तो छानना ज़रूरी है और ये जो भी थोड़ा लास्ट बचा है वो उसको हम निकाल देंगे। तो अभी इसको हम एक विस्क की मदद से हल्के हाथ से मिक्स करेंगे एक ही डायरेक्शन में। तो अभी धीरे धीरे ये जो मिक्सचर है थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो जिस कप से हमने दूध लिया था उसी और आधा कप मैंने भर के दूध साइड में ले लिया था। तो थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करना है और अच्छे से इसको कंटिन्यू एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। तो अगेन और थोड़ी, थोड़ा मैं दूध डाल रही हूँ और अगेन इसको मिक्स कर रही हूँ। तो इसकी जो जो कंसिस्टेंसी है थोड़ी हल्की सी पोरिंग वाली होनी चाहिए, एकदम कंटिन्यू रनी नहीं। तो इस तरह से अभी लास्ट में मैं स्पैचुला से भी अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि अच्छे से मिक्सचर एकजुट हो जाए। तो देख सकते हैं इस टाइप की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो अभी इसमें जिस चम्मच से हमने बेकिंग पाउडर डाला था हाफ़ टी स्पून वाली टीस्पून से, उसी चम्मच से हमने विनेगर जो आता है वो हमें डालना है। और हल्के हाथ से इसको भी हम स्पैचुला की मदद से हम मिक्स करेंगे। तो विनेगर से ये जो हमारा क्ले केक है एकदम फ्लफ़ी और अच्छा बनता है। इस ये बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा को अच्छे से रिएक्ट करता है, तो उसकी वजह से जो केक है हमारा सॉफ्ट स्पॉन्जी और एकदम बढ़िया बनता है। गेहूँ के आटे का भी बनाएँगे तो भी। तो देख सकते हैं हमारा मिक्सचर बन के रेडी है। तो ये मैंने एक बाउल टीन, केक टीन को मैंने रेडी किया था, ग्रीस करके उसके ऊपर बटर पेपर डाला है और जितना भी मिक्सचर है उसमें ट्रांसफ़र करके टिप करके इसके ऊपर अब हमें ड्राई फ्रूट्स का हम बना रहे हैं। तो इसमें पतली पतली बादाम, पिस्ता, काजू की कतरन हम डालेंगे, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी और थोड़े से ड्राई रोज़ पेटल डालेंगे। तो ड्राई रोज़ पेटल भी मैंने मेरे चैनल में अपलोड किए कैसे बनते हैं fresh to dry rose petal, तो उसका भी वीडियो आप चेक कर लीजिएगा। तो ये ड्राई फ्रूट है, इसके लिए डाल रही हूँ। और ये तवे के ऊपर स्टैंड डाल के उसके ऊपर टोप डाल के मैंने पहले से ही प्री हीट करने रख दिया था। तो अभी वैसे ही मैं इसको बेक करने रख रही हूँ। तो बस 45 मिनट्स में ही हमारा केक बेक होके रेडी है। तो एकदम बढ़िया सा फूल चुका है, बढ़िया सा कलर भी आ चुका है।
लेकिन थोड़ा सा शायद टाइम मेरा ज़्यादा मैंने ले लिया था बेकिंग के लिए तो थोड़ा नीचे से चिपक गया था इस तरह से। लेकिन अच्छे से ये फूला हुआ था और एकदम बढ़िया सा सॉफ्ट भी बना था और खाने में तो टेस्टी था, थोड़ा डार्क कलर आया था। तो आप एकदम ही धीमी आंच पे इसको बनाना है। तो मतलब आज की वजह से कभी कभी फोर्टी फाइव मिनट्स, कभी फिफ्टी मिनट्स में भी बेक होते थोड़ा टाइम लगता है। तो वो आप देख लीजिएगा, बीच में आधे घंटे के बाद एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। तो एकदम बढ़िया सा फ्लफ़ी सा सॉफ्ट सा ये स्लाइस केक, मावा केक आटे का बन के रेडी है। सो घर पे ट्राई कीजिए और कमेंट कीजिए।